कभी कभी ऐसा होता है ना कि हमारा ज़्यादा मेहनत करने का मन नहीं करता, हम चाहते कुछ टेस्टी सा खा ले। तो एक बार ये chana dal pulao की रेसिपी आप ट्राई कीजिए, इसमें कोई मेहनत ज़्यादा नहीं है, ना कुछ ज़्यादा सब्जियाँ काटनी पड़ती हो। और हमारा chana dal pulao बन के रेडी हो जाता है ना टेस्टी सा खाना।
तो आज की easy pulao की रेसिपी फटाफट स्टार्ट करते हैं। ये बहुत कम स्पाइसेस में बन के रेडी हो जाता है और बहुत ही टेस्टी होता है। एक बार आप ज़रूर ट्राई करें।
chana dalpulao बनाने के लिए मैं ये चना ली हूँ हाफ कप। इसे मैं रात में ही सोक कर ली थी। अब देख सकते हैं ना ये फुल के क्वांटिटी इसकी बढ़ गई है। तो चलिए इसे मैं साइड कर लेती हूँ। अब मैं इससे पहले rice ले लेती हूँ। मैंने एक गिलास rice ली हूँ और उसमें एक कप चना का दाल ली हूँ। तो rice को भी हमें अच्छे से वॉश कर लेना और इसे मैं साइड में रख दूँगी। दो से तीन बार इसे अच्छे से वॉश कर लें और इसे ढक के साइड में रख दें। तो rice भी आप देख सकते हैं फटाफट हमारा वॉश हो गया। अब मैं इसे ढक दूँगी और साइड में रख दूँगी। और अब मैं एक कुकर लूँगी, इसमें एक चम्मच सरसों का तेल डालूँगी और एक चम्मच घी डाल दूँगी। जैसे हमारा ये गर्म हो जाएगा ये कुछ खड़े गरम मसाले जाएँगे, दालचीनी थोड़ी सी, लौंग, दो हरी इलायची, दो बड़ी इलायची, थोड़े से काली मिर्च, इन सबों को मैं अच्छे से भून लेना है। जैसे भुन जाएगा थोड़ी सी यहाँ पे जाएगी वन फोर्थ टी स्पून हींग, थोड़ी सी हरी मिर्च। जब तक ये हमारा थोड़ा सा भुन रहा है ना, मैं क्या करूँगी, अदरक लहसुन का थोड़ा सा कूट के पेस्ट बनाऊँगी। सॉरी पेस्ट नहीं, दरदरा सा मुझे कूटना है। अगर आपके पास अदरक लहसुन का यहाँ पेस्ट है तो आप उसे भी यूज़ कर सकते हैं और उसे पर कूट के डालने से अच्छा सा फ्लेवर आता है। तो हमारा अदरक लहसुन रेडी हो गया। एक बार हम अपने मसालों को चेक कर लेते हैं। तो चलिए फटाफट आप देख सकते हैं हमारे मसाले अभी तक जले नहीं हैं और मैं यहाँ पर डाल दूँगी अदरक लहसुन का ये पेस्ट। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लूँगी। एक से दो मिनट अदरक लहसुन को भून लूँगी, जिससे स्मेल होता है ना वो निकल जाए। थोड़ा सा मैं यहाँ पे घी डाल दी हूँ, आप चाहो तो स्किप कर सकते हो। और दो प्याज को मैं ऐसे लंबे स्लाइस में काट ली थी, वो डाल दूँगी। दो मिनट प्याज को भूनना है जब तक उसका थोड़ा कलर चेंज नहीं हो जाए। अब आप देख सकते हैं दो मिनट बाद हमारे प्याज का कलर चेंज हो गया है। इस स्टेज पे मैं यहाँ पर डाल दूँगी कटे हुए टमाटर। टमाटर को भी दो से तीन मिनट भूनना है, थोड़ा सा ये जैसे सॉफ्ट हो जाए और गल जाए। तीन मिनट बाद अपने मसालों को फिर से एक बार चेक कर लेंगे। आप देख सकते हैं टमाटर भी हमारा गल गया है। बीच बीच में आप मसालों को भूनते रहो। इस स्टेज पे मैं डाल दूँगी जो ये चना दाल को मैं सोक करके रखी थी, इसे भी अच्छे से मिक्स कर लूँगी। आप चाहो तो चना दाल को रात में भी सोक कर सकते हैं या पुलाव बनाने से चार पाँच घंटे पहले आप गर्म पानी डाल दीजिए तो जल्दी सोक हो जाता है। और अब मैं यहाँ डाल दूँगी थोड़े से काजू का टुकड़ा। आपको अगर किशमिश पसंद है तो दस पंद्रह किशमिश भी डाल दें, बहुत अच्छा टेस्ट आता है पुलाव में डालने से। और ये जाएँगे कुछ सूखे मसाले, वन फोर्थ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून धनिया पाउडर, वन टीस्पून मैंने यहाँ पे शाही बिरयानी मसाला यूज़ किया, आप इसके जगह चिकन मसाला भी यूज़ कर सकते हैं। थोड़ी सी रेड चिली पाउडर डाल दिए मैंने और थोड़ा सा गरम मसाला वन फोर्थ टी स्पून। सारे मसाले मैं ऊपर यहाँ पे लिख के डाल दूँगी, आप चाहो तो देख सकते हैं। और थोड़ा सा पानी डाल के इसे अच्छे से मिक्स करके थोड़ी देर के लिए ढक दूँगी।
और अब आप देख सकते हैं मसाला रेडी और यहाँ पे मैं डाल दूँगी इसमें चावल। चावल को भी हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। दो से तीन मिनट ना चावल को हम मिक्स करने के बाद भून लेंगे। मैं थोड़ी देर के लिए इसे ढक देती हूँ। दो मिनट बाद चेक करूँगी तो देखिए चावल भी अच्छे से भुन गया मसाले के साथ। और अब यहाँ पर मैं डाल दूँगी इसमें पानी। दो ग्लास चावल, आधा कप चना दाल तो ढाई ढाई ग्लास एक तरह से हो गया। तो इसमें मैं पाँच ग्लास पानी डालूँगी। थोड़ी सी धनिया पत्ती डाल दी, थोड़ा सा नमक मुझे ऐसा लग रहा था कम है तो मैं थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ। और इन सबको अच्छे से मिक्स करके अब बंद करके इसे मैं गैस पर डाल दूँगी और दो सीटी आने तक पका लूँगी। दो सीटी लगने के बाद एक बार हम अपने पुलाव को चेक करेंगे और आप देख सकते हैं कितनी खिली खिली पुलाव बन के रेडी है। आप एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए, फिर आप मुझे बोलोगे, वाह प्रिया जी, आपने कितनी अच्छी रेसिपी शेयर करी है। रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, एक प्यारा सा कमेंट कीजिए। और बहुत ईजी रेसिपी है और कोई परेशानी नहीं, कुछ कटिंग नहीं, कुछ चॉपिंग नहीं और हमारा पुलाव बन के रेडी हो जाता है।